सर्दी के इस मौसम में गाजर खाना सरीर के लिए काफी सेहत मन्द रहता है आप इसे सबजी, सलाथ, जूश या सूप के साथ किसी भी तरह की डाएट में सौमिल कर सकते है ऐसे आपको बताना जरूरी है कि गाजर खाने से सर्दी में क्या फाइदे मिलते हैं आपको बता दें पाचन संबंदी फाइदों के लिए बहुत रहता है गाजर खास गाजर के रस में नमक, धनिया, पती और जीरा काले मिर्च, नीबू का रश डाल कर पीने से पाचन संबंदी गलबडी दूर हो जाती है 150 ग्राम गाजर, तीन लेसन और लॉंग की चटनी बनाकर हो जाना, सुबह खाने से पुराने या सर्दी और खासी को दूर करने में रात मिलती है, इसके लावा इससे सर्दियों में होने वाली बिमारी भी दूर हो जाती है मैं बात करूँगा दिल का खयाल रखने की, ज़र आप हफते में 6 गाजर खाते हैं तो आपको दिल का रोग नहीं होगा हिर्दय की कमजोरी अत्वा धलकने बढ़ जाने पर गाजर को फून कर खाना लाब दे होता है वहीं बात करूँ कैंसर की तो गाजर में बाया जाने वाला कैरोटिनाइड सरीर के इम्यून पावर बढ़ा कर बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है इसमें मौझूद बीटा कैरोटिन प्रोस्टेड और ब्रस्ट कैंसर से बचाव करते हैं तो देखा आपने गाजर कितना फादे मंद है आप के लिए सर्दियों में नहीं आप पूरे सीजन में भी आप इसे खा सकते हैं क्यूरिन हेल्टेक्स की रिपोर्ट